नमस्कार, News 24 में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूँ पल्लवी झा। अक्सर हम सुनते हैं कि गंभीर बीमारियों से पीड़ित लोगों के बचाव के लिए परिवार वाले Mahamrityunjaya Mantra का जाप कराते हैं। लोग गंभीर बीमारियों का असर कम करने के लिए गायत्री मंत्र के उच्चारण करते हैं। डॉक्टर्स भी कभी-कभी तीमारदारों से ईश्वर की प्रार्थना करने की सलाह देते हैं, पर अब तक इसे महज आस्था और विश्वास ही माना जाता रहा है। पर क्या Mahamrityunjaya Mantra, गायत्री मंत्र, हनुमान चालीसा या ओम के उच्चारण की मदद से गंभीर से गंभीर बीमारियों का असर कम किया जा सकता है? इसकी अब वैज्ञानिक तौर पर स्टडी की जा रही है। मरीजों पर Mahamrityunjaya Mantra के जाप का कितना असर होता है, इसे जानने के लिए राम मनोहर लोहिया अस्पताल में स्टडी भी की गई। साथ ही एम्स में गायत्री मंत्र का प्रभाव जानने के लिए रिसर्च भी किया जा रहा है। ऐसे कई शोध हैं जिसमें ये देखा गया कि मंत्रों के उच्चारण से या उनके जाप से मरीजों में सकारात्मक प्रभाव दिख रहा है, जिसमें कई गंभीर बीमारी शामिल है। तो आज हेल्थ 24 में हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि आस्था और विज्ञान के इस अनोखे संगम का कितना हो रहा है इफेक्ट, और ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि कौन-कौन सी गंभीर बीमारी है जिसमें मंत्रोच्चारण का फायदा दिख रहा है या मिल रहा है और आने वाले समय में इसका किस तरीके से उपयोग होगा। तो आइए सबसे पहले तारुफ कराते हैं तमाम डॉक्टरों से जो आज इस विषय पर हमसे बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं Dr. Puneet Gupta, जो कि स्पिरिचुअल बायोलॉजी के जाने माने जानकार हैं और साथ ही साथ चेयरमैन हैं कैंसर केयर सर्विसेज के। इसके साथ हमारे साथ जुड़ेंगी डॉक्टर केपी कोचर, जो कि प्रोफेसर हैं डिपार्टमेंट ऑफ फिजियोलॉजी एम्स से। इन दोनों से चर्चा की शुरुआत करते हैं और सबसे पहला प्रश्न हम करते हैं Dr. Puneet Gupta आपसे, और जिस तरीके से जो आखिरी शब्द था कि विज्ञान और आस्था का जो संगम है वो किस तरीके से इलाज में बदलेगा, किस तरीके से गंभीर बीमारियों में ये काम करना शुरू करेगा। कई स्टडीज हो रही हैं जिसमें हम लगातार देख रहे हैं कि कुछ प्रभाव दिख रहा है, तो क्या अब इस प्रभाव को और आगे बढ़ाने की कोशिश की जाएगी?
जी, जैसे आपने बखूबी कहा कि पहले हम डॉक्टर्स क्या किया करते थे, पेशेंट को ड्रग या डिवाइसेस या आ, हम डिफरेंट प्रोटोकॉल्स उनको देते थे, लेकिन पेशेंट की जो अपनी पार्टिसिपेशन है, ओन पार्टिसिपेशन है, उसकी जो खुद की मेहनत है, हम उसको एक इस इलाज में, हीलिंग में उनको भागीदारी नहीं देते थे। लेकिन अब क्योंकि साइंस को ये पता लग गया है कि इसमें जो मरीज की अपनी भागीदारी है वो बहुत ज़रूरी है। जो मरीज की अपनी भागीदारी होने की वजह से क्या होता है, हमारे हीलिंग में और वेलनेस में जो प्रभाव है वो काफ़ी अच्छा उभर कर सामने आता है। इसलिए जो सेल्फ इन्वॉल्वमेंट है पेशेंट की, अपनी ओन पार्टिसिपेशन है, वो आध्यात्मिक विज्ञान उसको वो पकड़ देता है। तो हमने तकरीबन 500 कैंसर के पेशेंट मैंने अपने डिपार्टमेंट में स्टडी किए एक स्पेशल टेक्निक से, जिसे हम बॉडी इमेजरी कॉग्निटिव मेथड बोलते हैं। उससे हाँ हमने ये देखा कि जो पेशेंट को हम एक इस प्रकार से ध्यान करवाते हैं कि वो अपनी सेल्फ पार्टिसिपेशन इमेजिन करे कि उसकी होल बॉडी जो है, आप देखेंगे इस कार्टून में कि जो होल बॉडी है वो जगमग कर रही है, ग्लिटरिंग है, हेल्दी है। इसको हम फोर डी बोलते हैं। It is a diseaseless, deformity less, divine body which is deathless and this gives the patient, ये एक पेशेंट को एक ऐसा जरिया देती है कि वो पॉजिटिव थिंकिंग, जिसको हम बोलते हैं पॉजिटिव थिंकिंग, तो पॉजिटिव थिंकिंग क्या है? वो अपने शरीर को एक ऐसी वस्तु समझे कि जो डिजीजलेस है, डिफॉर्मिटी लेस है, डिवाइन है एंड डेथलेस है। इसकी वजह से क्या होता है, जो उसको हम बोलते हैं एक एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस। जब पेशेंट को कैंसर जैसी एक बीमारी हो जाती है, वो सोचता है मेरे मरने के बाद मेरे माँ बाप या मेरे बच्चे, मेरी वाइफ मुझे जानेंगे, याद करेंगे, नहीं करेंगे, मेरा क्या रोल रह जाएगा, मैं एग्जिस्ट करूंगा कि नहीं करूंगा, कि मैं हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा, मेरी एग्जिस्टेंस हमेशा के लिए मिट जाएगी इस पृथ्वी से। तो एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस ब्रेन को ओवरलोड कर देती है। इस इंफॉर्मेशन को हम ब्रेन को ओवरलोडिंग से बचाने के लिए, पॉजिटिव थिंकिंग लाने के लिए हम इसको फोर डी या गुप्ता ग्लिटरिंग टेक्निक से इसको हम अनलोड करते हैं।
हम्म।